पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि jawaharlal nehru एवं डॉक्टर आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव के अनुसार अकबर ने दूसरे मजहबों के प्रति उदारता का प्रदर्शन करके उनका विश्वास अर्जित किया तथा अपने ही मजहब एवं अपने ही कुल के उन शहजादों एवं अफगान विरोधियों को दबा दिया जो अकबर के राज्य पर कब्जा करना चाहते थे। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित jawaharlal nehru ने अकबर की धार्मिक सहिष्णुता की प्रशंसा करते हुए लिखा है कि अकबर का नाम भारत के इतिहास में जगमगा रहा है और कभी-कभी कुछ बातों में वह हमें अशोक की याद दिलाता है। नेहरू ने अपनी पुत्री इंदिरा प्रियदर्शिनी के नाम से लिखे अपने पत्रों में लिखा है कि यह एक अजीब बात है कि ईसा से तीन सौ वर्ष पहले का एक बौद्ध सम्राट और ईसा के बाद सोलहवीं सदी में एक मुसलमान सम्राट दोनों एक ही ढंग से और करीब करीब एक ही आवाज में बोल रहे हैं। ताजुब नहीं कि यह खुद भारत की ही आवाज हो जो उसके दो महान पुत्रों के जरिए बोल रही हो। पण्डित नेहरू ने लिखा है कि एक तरह से अकबर भारतीय राष्ट्रीयता का जन्मदाता माना जा सकता है। हालांकि पण्डित नेहरू ने अकबर को सम्राट अशोक के समकक्ष ठहराते हुए उसे भारत का महान पुत्र लिखा है, किंतु वास्तविकता यह है कि अकबर की नसों में बहने वाले रक्त की एक भी बूंद भारतीय नहीं थी। उसकी माता हमीदा बानू खुरासान की रहने वाली थी और पिता हुमायूं काबुल का रहने वाला था। उसके पूर्वजों की जड़ें मध्य एशिया के ट्रांसऑक्सियाना क्षेत्र अर्थात समरकंद एवं उज्बेकिस्तान में थीं। अकबर की माता और पिता के पूर्वजों की जितनी भी पीढ़ियों के नाम इतिहास में उपलब्ध हैं, उनमें से कोई भी भारतीय नहीं था। यदि नेहरू की पुस्तक के अनुसार अकबर को भारत का महान पुत्र मान लिया जाए तो फिर उन अंग्रेज अधिकारियों को विदेशी कैसे माना जा सकता है जिन्हें पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पानी और वायु के जहाजों में बैठाकर इंग्लैंड के लिए रवाना कर दिया गया। जहां तक महानता का प्रश्न है, वह अकबर की अपेक्षा उन अंग्रेज अधिकारियों में अधिक पाई जाती है जिन्होंने भारत में रेल चलाई, पुल एवं सड़कें बनवाईं, विद्यालय एवं चिकित्सालय बनवाए, नहरों एवं बांधों का निर्माण करवाया, नागरिक प्रशासन की आधुनिक पद्धति लागू की। अकबर ने इनमें से कुछ भी नहीं किया था।
जहां तक अकबर की महानता और धर्म सहिष्णुता का प्रश्न है, उसका उत्तर कुरुक्षेत्र में अकबर द्वारा साधुओं का एक दूसरे के हाथों रक्तपात करवाने, चित्तौड़ के दुर्ग में तीस हजार निर्दोष लोगों का कत्लेआम करवाने, गुजरात में साबरमती के तट पर दो हजार कटे हुए सिरों की मीनार बनवाने और शराब के नशे में राजकुमार मानसिंह का गला दबाने की घटनाओं में स्वतः मिल जाता है। हालांकि पानीपत के मैदान में बेहोश पड़े महाराज हेमचंद्र का गला काटने एवं नगरकोट मंदिर में शाह कुली खां मरहम की सेना द्वारा दो सौ काली गायों का संहार करवाने वाली घटनाओं में अकबर का प्रत्यक्ष हाथ नहीं था, फिर भी ये घटनाएं अकबर के युग एवं उसके सेनापतियों की मानसिकता का पूरा परिचय देती हैं। पण्डित नेहरू ने लिखा है कि एक तरह से अकबर भारतीय राष्ट्रीयता का जन्मदाता माना जा सकता है। ऐसे समय में जबकि देश में राष्ट्रीयता का कुछ भी निशान नहीं था और मजहब लोगों को एक दूसरे से अलग कर रहा था, अकबर ने समझबूझकर समान भारतीय राष्ट्रीयता के आदर्श को फूट डालने वाले मजहबी दावों के ऊपर रख दिया। पण्डित नेहरू ने लिखा है कि अकबर अपनी कोशिश में पूरी तरह तो सफल नहीं हुआ, लेकिन यह अचंभे की बात है कि वह कितना आगे बढ़ गया और उसकी कोशिशों को कितनी ज्यादा सफलता मिली। फिर भी अकबर को जो कुछ भी सफलताएं मिली वे अकेले उसी की नहीं थीं। पण्डित नेहरू ने लिखा है कि जब तक कि ठीक समय न आ गया हो और आसपास के हालात मदद ना करें, तब तक कोई भी मनुष्य महान कामों में सफल नहीं हो सकता। महापुरुष खुद अपना चौगिर्द तैयार करके जमाने को जल्दी बदल सकता है, लेकिन महापुरुष खुद भी तो जमाने का और जमाने के चौगिर्द का ही फल होता है। इस तरह अकबर भी भारत के उस जमाने का फल है। नेहरू ने लिखा है कि अकबर हिंदुओं की सद्भावना हासिल करने में सफल हुआ। अकबर की नौकरी करने और उसको सम्मान देने के लिए चारों ओर से लगभग सभी राजपूत इकट्ठे होने लगे, सिवाय मेवाड़ के राणा प्रताप के, जिसने कभी सिर नहीं झुकाया। जिंदगी भर यह अभिमानी राजपूत दिल्ली के महान सम्राट से लड़ता रहा और उसके सामने सिर झुकाना मंजूर नहीं किया। नेहरू ने लिखा है कि अकबर हिंदू सरदारों और हिंदू जनता का स्नेह हासिल करने में जुट गया। राजा मानसिंह को तो अकबर ने कुछ दिनों के लिए काबुल का सूबेदार बनाकर भेजा।
इस तरह अकबर ने राजपूतों को अपनी तरफ कर लिया और वह जनता का प्यारा बन गया। नेहरू ने लिखा है कि शरीर में अकबर असाधारण बलवान और चुस्त था और वह जंगली और खूंखार जानवरों के शिकार से ज्यादा और किसी चीज से प्रेम नहीं करता था। एक सिपाही की हैसियत से तो अकबर इतना बहादुर था कि उसे अपनी जान तक की बिल्कुल परवाह नहीं थी। jawaharlal nehru ने इंदिरा प्रियदर्शिनी को लिखे एक पत्र में लिखा है कि मैंने अकबर की तुलना अशोक से की है, लेकिन तुम इस तुलना से भ्रम में न पड़ जाना। बहुत सी बातों में अकबर अशोक से बिल्कुल अलग था। अकबर बड़ी ऊंची उमंगों वाला बादशाह था और अपने जीवन के अंत समय तक वह अपने साम्राज्य को बढ़ाने की धुन में चढ़ाइयां करता रहा। पण्डित नेहरू ने लिखा है कि देखा जाए तो राजपूतों को और अपनी हिंदू प्रजा को मनाने के लिए कभी कभी तो अकबर इतना आगे बढ़ जाता था कि मुसलमान प्रजा के साथ अक्सर अन्याय हो जाता था। पण्डित नेहरू के इस कथन में कितनी सच्चाई है, इस पर हम अगली कड़ी में विचार करेंगे। विभिन्न इतिहासकार भले ही अकबर की धार्मिक सहिष्णुता के कितने ही गीत क्यों न गा लें, ऐतिहासिक तथ्यों से केवल इस बात की पुष्टि होती है कि अकबर को भारत पर राज्य करने तथा अपने ही कुल के शहजादों एवं अफगान लड़ाकों से लड़ने के लिए वीर हिंदू जाति के सहयोग की आवश्यकता थी। इसलिए उसने विधर्मियों के प्रति धार्मिक सहिष्णुता का प्रदर्शन का मार्ग चुना था, न कि हृदय की किसी उच्च भावना से प्रेरित होकर। अगली कड़ी में देखिए, अकबर ने अपने ही मजहब के मुसलमानों से अन्याय क्यों किया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।